नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नेहा बेनीवाल और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया। हम दिखाते हैं बेबाक खबर जिसका होता है तेज असर। मुजफ्फरनगर के अंबा बिहार स्थित सैयद हसन हुसैन के आवास पर पहुंचे मौलाना सलमान नदवी का जोरदार स्वागत हुआ।
मुजफ्फरनगर के अंबा विहार स्थित सैयद राफे हुसैन के आवास पर पहुंचे मौलाना सलमान नदवी का स्वागत समारोह आयोजित किया गया। इस दौरान सलमान नदवी ने भारतीय महागठबंधन कार्यक्रम की जानकारी उपलब्ध कराई। उन्होंने बताया कि वह मुजफ्फरनगर सहित अन्य स्थानों पर भी जा रहे हैं, जहां पर भारतीय महागठबंधन कार्यक्रम आयोजित कर सभी को एकता के सूत्र में पिरोने का काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि आज भारत देश में एकता की अति आवश्यकता है, जिसे वह लोग मिलकर करने का काम कर रहे हैं। उन्होंने भारतीय महागठबंधन के बारे में जानकारी दी और इस अभियान को विश्व पटल पर ले जाने का आह्वान किया। वहीं मंसूरपुर में भी पिछड़ा समाज पार्टी महागठबंधन कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें भारी संख्या में हिंदू, मुस्लिम और सभी समुदाय के लोगों ने शिरकत की। इस दौरान मौलाना सलमान नदवी ने कहा कि यह सम्मेलन सभी समाज को एकता के सूत्र में पिरोने के लिए किया जा रहा है।
हमारा ये प्रोग्राम सिर्फ मुजफ्फरनगर शहर के लिए नहीं था। एक प्रोग्राम जानसठ में हुआ, एक मंसूरपुर में हुआ और मुजफ्फरनगर में आज दो प्रोग्राम हुए। इन तमाम प्रोग्रामों का मकसद ये है कि लोगों में, तमाम इंसानों में, हिंदुओं में, मुसलमानों में और दीगर कौम के लोगों में यूनिटी पैदा की जाए, इत्तेहाद पैदा किया जाए, भाईचारे का माहौल कायम किया जाए। आज नफ़रत घोली जा रही और फ़िरक़े वारियत बढ़ती चली जा रही और ख़ास तौर पर लगता है कि जैसे मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। हालांकि मुसलमान तो हकीकत में वही हैं जो अमन और सलामती की बात करते हैं, उसका पैगाम रखते हैं और पूरी तारीख़ उनकी इसी से इबारत है। तो एक तो इस्लाम के बारे में गलत फ़हमी है, मुसलमानों के बारे में गलत फ़हमी है और फिर कुछ ऐसी तंजीमें हैं जिनके इरादे बड़े नापाक हैं। ऐसी शक्ल में इसकी बड़ी शदीद ज़रूरत है कि लोगों में भाईचारे की मेहनत की जाए और इत्तेफाक पैदा किया जाए, इत्तेहाद पैदा किया जाए। तो इसके लिए हम लोगों ने मशरिक़ी यूपी के भी दौरे किए, मगरबी यूपी के दौरे इससे पहले भी किए और फिर अभी कर रहे हैं। ये एक मिशन है जिसको हम लोग एकता, एकता और यूनिटी, यूनिटी के लफ्ज़ से याद करते हैं कि सबके दरमियान इंसानी बुनियादों पर यूनिटी पैदा की जाए, एकता को पैदा किया जाए। और एक एकता मंच भी हम लोगों ने कायम किया था। यानी सियासी एतबार से भी हमारा ये कहना यह है कि आपस में ऐसी कश्मकश नहीं होना चाहिए कि एक सियासी पार्टी दूसरी को दोष दे, उस पर इल्ज़ाम रखे और गाली गलौज का माहौल हो। ये किसी भी संजीदा बहुत दूर की बात है और बड़ी घटिया बात है। इसलिए कोशिश ये है कि जो कायद कहलाते हैं, जो पार्टी के लीडर्स हैं, उनकी ज़बान भी अच्छी हो, उनके अखलाक भी अच्छे हों, उनके इरादे भी अच्छे हों। तो सियासत को भी पाक और साफ़ करने के लिए ये मुहिम चल रही है और एक महागठबंधन बनाया गया कि सब लोग उसमें जुड़े हैं, जिसका मकसद ये हो कि मानवता को ज़िंदा किया जाए और जो चीज़ भी मानवता और इंसानियत के ख़िलाफ़ हो उससे हम दूर रहें और अपने से उसको दूर करें। ये असल मिशन है। इस मिशन के सिलसिले में ये दौरा किया गया और जो प्रोग्राम भी हुआ उसमें यही बात बुनियादी तौर पर कही गई।
अच्छा सर, जैसे कि अभी कुछ कुछ दिन पहले मौलाना कलीम सिद्दीकी को अरेस्ट किया गया है धर्मांतर मामले में, उस पर क्या कहना चाहेंगे आप? उस किस तरीके से सरकार कार्रवाई?
देखिए, मौलाना कलीम सिद्दीकी का मामला हो या उमर गौतम साहब का हो या किसी का भी हो, इस मसले में तो किसी को गिरफ़्तार नहीं किया जा सकता कि वो अपने मज़हब का प्रचार करता है, क्योंकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसमें यह हक़ दिया गया है सबको कि वो अपने मज़हब पर अमल भी कर सकता है, प्रचार भी कर सकता है, एजुकेट भी कर सकता है। लिहाजा अगर कोई ये काम कर रहा है तो उस पर तो उसकी पकड़ नहीं हो सकती। लेकिन अगर कोई और किसी के मुतालिक बात हो जो कोर्ट में साबित हो कि उसने कोई ज़्यादती की है, ख़िलाफ़ क़ानून कोई अमल किया है, तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो सकती है। अब ज़ाहिर है कि मौलाना कलीम के बारे में कोई बात ऐसी अभी तक साबित नहीं है कि उन्होंने कानून के ख़िलाफ़ कोई काम किया है। इसलिए जहाँ भी एहतजाज हो रहा है और जो लोग भी ये कह रहे हैं कि ये ज़्यादती की गई है, वो अपनी जगह पर सही बात कह रहे हैं। हुकूमत जो बात कहना चाहती है वो ज़ाहिर है कि कोर्ट के थ्रू करेगी, तो जब कोर्ट कोई फ़ैसला करेगा उस वक्त बात सही तौर पर वाज़ेह होगी।